कि अलो व्रीवां गुट आफ्टर नून ओमाइगाज आप लोग एनर्जेटिक दिख रहे हैं हम भी एनर्जेटिक है वाल चुड़े आप बोड़ा इस्पेशल टॉपिक फॉर यू ठीक है एक ऐसा टॉपिक लेका है हो जो कि इंग्लिश और हिंदी में दोनों डीटिल में मैं समझाऊंगा क्योंकि आज वीडियो वी शूट हो रहा है तो यह जो वीडियो है उपने चैनल पर अप्लोड करेंगे और भी लोग जो इस तर्स पहुंच सके और साही चीजे देख सके बढ़ी तोपिक आप आर अनुट को यह जब रहा है तो यह यह जो जो फिल्लेटेट तो मैरेज और वीडियो इस थोड़ी अठाद बार गारीज पर गिंग्या चल रहें है वाग्या थे आप लोग मेसे किने लोग इंज्ञाया तो इस आटनी और आगया यहां इतना निवतों को भी देखेंगे आज इंगलीस में हम क्या कहते है ठीक है तो तो और अन्सर कितनी साथी अटेंड किये हैं आप एक विक में कि अभी नहीं अटेंड कियो हैं मॉंचिया डिडियो अटेंड डिडियो अटेंड एनी मेरिस पार्टी विदिन वीक अटेंड निटों मैंड ओके आई विल टेक यूवित मीए ओके आफ्टर फाइब देखेंगे आप दिमार अपने साथ ले चलूंगा तो खेर आज वेडिंग से लेटेर बातचीत करते हैं ठीक है जाते होगे खाना-खाने तो हाथ तहला जोते होगे हैं सबसे पहले को रजग और क्रिकैन करते हों चलूंग से पहले हम सभी करते हैं ठीक है ठीक है कि जब दो परिवार जुड़ते हैं एससे औ Google अकरी हो जाएगी हाँ पहले हम लोगे लिखते है तीक है उसके अपनों बताओ अपना क्या होता है दूलन ठीक है क्या ओके अगर मैं हिंदी ना लिखूं ऐसे लिखू तो ठीक रहेगा ना दूलन दूला और बोलो चलो ठीक है सास अरे सास के बाद ससूर को भी दो ले लो ससूर और देखो हिंदी ये चीज़ हिंदी भी लिखा हुआ है एक तरह समझे समया रहा है मैंने इंग्लीज में लिख रहा है आप लोग अपने एजी के लिए आप हिंदी लिख सकते हैं चलो या औरस ऑस ससूर और सारी या कोई वीडियो भी मेर्ट का कहें के साली साला क्या पढ़ रहें जटां उठां दूर रखो यार अरे यार वही साली है अगुवा ठीक है अगुवा ले लो या फिर इसको बीचो लिया बोलते हैं जो दोनों तरब की गाली सुनता है प्यार से यही होता है ना मतलब जो दूलन रहती है उसकी जो फ्रेंश लोग होते हैं उनको लोग क्या होते हैं वदू सकी और क्या बहु भी हो गया दामाद दामाद और अब सब्सक्राइब आप जो ठीक है यहां पर लेते हैं लोग ठीक है यह क्या हो गया अब सब्सक्राइब अब उसक्राइब अच्छी बात है की बुरी बात है लड़के लोग को सब्सक्राइब अच्छी बात है और और डृट फिटर प्राब बात है नहीं लिए चेने शुट भी टेक डावरी और नौट विसुन आपके बाज भाज बाज़ार शेइंग लड़के वना तभी तो ओके सववाल वाले है और कोई चूट रहा है और को प्वाट रहा और किया भाभी को ले लों क्या भाभी हो गई ऑ सवराल वाले जीजा हाँ और और चो ठीक अंच ऑबंदूर का जब साधीव बात कॉन सा ह्कून रिलेशन बनता है अ इधर भी वो आगे चाहिए की तीन में देट अब आगे वो आपका लिखा हुआ है ओ आगे शूल्ट में वह व सिंपल से कि हमारा मैरीच मैरीच मतलब क्या होता है साधी ठीक है एक होता है विवा समारो सॉरी वेट अभी हिंदी लिख रहे हैं हम लोग ना क्या साधी एक होता है विवा समारो क्या होता है विवा समारो ठीक है अब साधी में भी एक होता है प्रेम विवा सुद्ध हिंदी क क्रेंब क्या होता है रवी और एक तैरीव उता है क्या होता इंतल देखते हैं एक कर करते हो तो कुछ वर्केबलरी जोते हैं जो हिंदी में आपको डीटेल में पता है वाट इन इंग्लिस यू गाइस दोंट नो वाट विडिस लेक्ट्टर विए जस गोई तो गवर्ट्स एंस लिट्ल बिट फ्रेज अफ मैरी पाड़ी ओके हां हां काहिनी जरूर साथ फेरा यह साथ फेरे एक साथ वचन क्यों साथी होते हैं हां चलो पहले दो चीज कवर कर तो उसके आप आगे देखेंगे ठीक है I start are you ready are you ready do you want to speak English or not do you want to speak English or not all right that's great me too like no means you know six years ago I I just I would know like how to speak English that's it but I would really don't know like how to express my words and feelings in English but after means involving myself in the field of practicing like while teaching while talking while doing conversation I have just overcome so many things six years ago I was just facing the same things which you have been just facing right nowadays okay so I really guys don't wanna you to face the same condition like whatever I have faced this is why I am just trying to I would I'm just try up my level best to give the best you all are here the thing which is really very mandatory that is word power word power means vocabulary it plays a major role like wherever you go if you have words you can easily communicate to the people if you don't have words how can you just communicate to the people so the thing which is mandatory that plays a mandatory role that is word power so we must have over command over vocabularies so one by one we are just means covering all the things okay so some of the topics we have already covered like in telephone etiquette I have taught you like how what kind of phrases should we use or while talking to somebody on a phone call after I just I have taught you shopping etiquette okay shopping etiquette means phrases related types of shop and the phrases that we generally use while doing any shopping and after this I have taught you the kitchen vocabularies is it yes sir is it so moving ahead again we are just going to capture words related to marriage party or wedding vocabulary so if we know the vocabularies we could just talk and to anybody we can easily communicate because nowadays because nowadays shadi season is going on and you can go to where you go and when you know what you can speak and when you know what you can tell us okay so moving ahead let's go see what English means of what do we say clearly सॉप इन्फब पर English में काते हैं कुछ कभी ब्राइट गुरुम हो थम्टrä फॉब्स को ते हैं क्या मदर-इनला इनला मतलब क्या होता है शास फादर इंला मींस फादर इंला एन्टे को क्या बोलेंगे सिस्टर इंला क्या जिस्टर sister-in-law मिस क्या होता है और साला क्या हो जाएगा बादर इल्ला साला क्या हो जाएगा ऑके अब ब्रिदर और सावाला को बोलते हैं गुरूम्स मैं क्या बोलते हैं गुरूम्स स्वाइव नौट अबस्टरॉफी गुरूम्स यह सथ वाइट वयट डॉन पाफू को क्या कहते है रड़ाटर इनला क्या बहु को बोलें हम डॉटर इनला और अगुवा या बिचोलिया तो इसको लोग बोलेंगे मैचमेकर क्या बोलेंगे इजो फ्रेंश लोग उती हूं को लोग इंगलिश में बोलते हैं ब्राइट मेट क्या बोलते हैं ब्राइट मेट और दामाद को बोलते हैं सब दामाद को बोलते हैं सब दामाद को बाइट है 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 अज़र okay so mr. yasoo yes sir so in your marriage party uh what's your planning uh would you like to share some points with me come here coming coming come on yeah come here body here we have guys mr. yasoo so mr. yasoo i wanna know like in your marriage party uh uh what's your expectation before your marriage party means what are you planning are you planning something or not yeah no no okay in which class do you study in class seven so do you have any expectation of views like uh with your marriage party will you do love marriage or arrange marriage arrange marriage why why because that is better that is better for whom that is better sir for everybody because what i have to do my family okay let's go begin for him come on take your seat thank you okay means uh in yasoo point of view like we should do arrange marriage that will be better for our family as well as to all the members well leave just moving ahead to the next vocabulary we have like sasural kya sasural ko am log kaate hai in law home in law home kya in-laws home in-laws home in-laws home mtl oom kya hush rada sasural ko bote in-laws kya holte in-laws मतलब ससुराल वाले भावी को क्या होते हैं शिस्टर इनला क्या शिस्टर इनला एंड जीजा को ब्रदर इनला क्या बदर इनला बॉलते हैं मैरिज मिस्ट यह विवार्ण समारो मतलब होता है जहाँ पर खाने पीने का मतलड सिस्टम रहेगा बूफे का सिस्टम रहेगा सब शाविवा समार्व शाओं मिण्स लव मैरीज क्या लट मैड इस शादव चुजए जूज ओक और लॉक्त एनगा इनगे नहीं पना को क्लिण को उनका को पहुद है चुजए क्योगा बशेट चुजट् करें शाट के वाली विवा को बोलते हैं किया गैंड संदूर को बोलते हैं क्या होते है इस क्या होता है एक चुटकी संदूर की कीमत तुम किया समझों स्मुझों Deaf होते हैं झालोग एक शुटकी संदूर को थे बोलते हैं आप डिच ए ऩो मिलियंग सन्में दूबिट Iss उसके सके साथ वह उसके सव और जाह अलग वह और अलग अलग होते हैं आजम आज साथ वह एकाम वह ऑस सेवन वह वा वह प्धा सेवन वह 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 clear whatever disco note crook with jali sam or we vocabularies okay thank you okay yes guys have you written off let's begin for everyone so as we all know that like in this today's lecture we are just you know learning like the vocabularies and the phrases related to you know wedding ceremony or just marriage party so there are so many word meanings words which is related to marriage party that we know in Hindi actually but we even don't know in English so today we are just covering so many things but during this lecture I want to just grab your attend attention towards me for a while and because we are just talking about marriage party so I wanna just share my views and opinions a little bit for a second for a while ah yeah today I just want to talk about something you know mother and daughter what is the meaning of daughter and mother what does daughter do for their moms they just do are so many things they help them in means working in kitchen some household words but apart from that they just play another role as a best friend with their mom is it do you accept it or not yeah so here I'm telling you all that there is another role that a daughter play as a best friend as well as mother also plays the same role as a best friend the thing which cannot be expressed that is called love that is called love okay my mammas your mammas everyone's mammas they all just hide their problems and situations everything but they don't want to show it some of us just we have some problems we can just we just easily show everything we just a cry for everything we just shout for everything we just express everything but there is one person that mamma she does not cry she does not shout she hides everything let's give a weekend for the mamma so moving ahead and we can see it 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 यहां से लिखें ओके अ कन्यादान और और क्या होता है जलनी बोलो ना जो ठीक है मंगल शुत्र वह नहीं था क्या मंगल शुत्र ले लो इसमें मंग टीका ले लो मंग टीका एंड पायल अरे हार महराज वही चूडी हार जूलरी में आ जाएगा ठीक है झूल डूपट बजिवल्री निफानाउंस करते हैं क्या प्रोंसकर देशा właściwie क्या में ठीक है हाँ आग 좋아요 stop अधिनाथ को लालना का है सब्सक्राइब दॐन सब्सक्राइब पगड़ी हाँ पगड़ी तो भूली रहे थे हम लोग पगड़ी हो और एक वो मंदप क्या मंदप जान रहे हो नहीं मंदप और एक पंडाल होता है क्या होता है पंडाल जूता चुराई रस्म रजनी कबी जूता चुराए हो अच्छा तब सही जूता चुराई रस्म और पताओ तो कपड़ी में जाएगा ना कमारा विडाई और क्या होता है दहेज तो हो क्याता ना नहीं हुआ है चो ठीक है दहेज लड़की घर को वोलते हैं माइका और राथ वेरी गूट तीजे और पाल की ले लो पाल की पहले का लोग एई सिस्टम वोता ताना जिसको डोली का दोली काते हैं उसको क्या बोलते हैं पालकी और कार भी हाँ ठीक है आप अपने साथ ले जाओ है और कुछ चूट रहा है और देखो और सोचो माइं डोड़ा कुछ और कर रहा है चोटी कभी आजाए का मैंड में आनन दोला बने बहुत जल्दी है हास रहा है सुदूथ ऐसलो इसके बोल ब्ला देखोए कंटावव मतलब क्या होता है महां वेडिंग चैन मंगल सुद्ड मांग टीका को क्या बोलते एंकले थियर फिलक सबक्लित मतलब क्या होता है पाइल क्या होता है घ्यर्ष विलताया बइंगल कह जिए बेंगल है बझे बैंगल जोडेर ऑनक्तनीक को क्या बोलते हां नोजरिंग नमें पारिये थैन अधमिक को उसलिगान और भूब तोरिंग the cat touring have you ever worn touring yes are you mad yeah mr. Raj have you ever worn touring I have not worn okay the third form of VR is born okay that's great party have you overwhelmed are you married or not that's great तब करी पहन लिया इसको क्या होता है इसको डर्बन क्या होते है थार्वन में चाहोता है पगडी यह साफा इसको साफा भी बोलते है क्या साफा ठीक है अब मंदब कि को बोलते है कैण आपी क्या कैनापी मतलब मंदफ and Pandal को बोलो क्या वोलेंगे Markyu मतलब क्या होता है Pandal एक तो मंदप होता है जहां सादी होता है और Pandal को क्या बोलते है Markyu जूता चुराई के जो रस्म होती है उसको लोग ओलते है Suistealing Ceremony Su Stealing Ceremony बनी है ओके विदाई को बोलते हैं फेरवेल क्या बोलते हैं या क्या बोलते हैं दहच को बोलते हैं डावरी क्या दावरी बारात को बोलते हैं प्रोसेशन या वेडिंग प्रोसेशन क्या वेडिंग प्रोसेशन मतलब होता है बारात वेडिंग प्रोसेशन मतलब क्या होता है बाराती को बोलते हैं वेडिंग गेस्ट क्या बोलते हैं वेडिंग बाराती क्या बोलेंगे वेडिंग गेस्ट ओके माइका को मैटर्नल्स होम यहां मैटर्नल्स मैटर्नल्स होम मतलब माइका जो लड़की का घर होता है माइका होता है मैटर्नल्स होम रद को बोलते हैं चैरि मतलब क्या होता है फालकी और एक होता है देखो कुमारा और कुमारी ठीक है कुमारा और जिसकी साधी नहीं हुई रहती है तो उसको लोग क्या होते हैं कुमारा और कुमारी तो जो लड़के लोग होते हैं उनको बोलते हैं बैचलर्स क्या होते हैं बैचलर्स मतलब क्या होता है कुमार औंड कुमारी मतलब हो जाएगा इस पिंस्टर क्या किा हो जाएगा कुमारी हो जाएँ नहीं है कि कि दंसर.." हमाला प्रचाल के डाइगा वेट गाइज वेट वेट गाइज वेट अब माला हो जाएगा क्या गार्लेट और कोई सावान चूट रहा है क्यों बोला भी या ने ने सही है कापी सही है एक सेकंड वेट गाइज ओके बड़े धीरे से बोले सुहाग रात सुहाग रात को देखो वेडिंग नाइट भी बोलते हैं क्या वेडिंग नाइट और एक हम लोग बोलते हैं नफियल नाइट क्या होता है यहां लिग दे रहा हूं ठीक है क्या होता है नफियल इसको क्या पढ़ेंगे शियल नफियल नाइट अरे एक होता ना इसेंसियल क्या होता है यसे भी तेसे से अलकी नाव तेसे नप्सीया नप्सीया नाइट किसका लिखा लगाता है अर्वाइट इन कोना इस hurry up write it down soon yes guys have you all done have you written yeah every day that's quite so we have just covered all the vocabularies and means we related to wedding ceremony now it's time to see the phrases that we can use बीवाइब को गुलोется है से लेड़े कünde मेरे इंगेजमेंट में किस नहीं बुला इंगेजमेंट में किसने बुला दहा है का रोगा वो इंवाइट यू फो इन वाइट इन गेजमेंट या that's it who invited you in my engagement तुम्हेरे सगाई में किसने मुलाया दूला पंडप से दूला नहीं दूलन भागती है ना दूलन पंडप से फरार हो गई या भाग गए तो दूलन किसकी में सोता है ब्राइट अब्राइट गॉट अवे ब्राइट गॉट अवे ब्राइट गॉट अवे ब्राइ कि ठीक है सभी बाराती आ गये हैं all wedding guests all wedding किसने चुराया करने का जूत्स ने चुराया है कामॉं चलमी सौन एक कज भी किस ने चुराया वेशिम्पल शाली ने शाली ने जूता साली ने दुले का जूता चुरा लिया है। बुले का जूता चुराया है। साली ने तुले का चुराया है। मतलब sister-in-law sister-in-law has stolen, has stolen, the groom suze भी बोल सकते हो क्या, the grooms shoes very simple or question tense guys you want to share do you want to share your sentences come on hurry up then how do you speak in English how to speak in English then wedding procession has come that's great so done okay so we will do this with shairi okay are you ready yes sir are you ready that shairi I have not heard that shairi let's begin for Mr. Rajkumar come on let's begin body Mr. Rajkumar I am going to end this video so please just share your shairi with all of us come on hurry up hello everyone hello good afternoon my name is Rajkumar Gaur today I am going to share a shairi huh you jamie bebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebe यहान पत्राइए लहान